नमस्कार दोस्तों, आज के सेorgon में हम डिस्क्रेस करींगे, कि हम Windows में screenshot किस तरीके से ले सकते हैं, फ्रेंग्स इस तरीके से हम Mobile में screenshot लेते हैं, उसी तरीके से हम Windows में भी screenshot ले सकते हैं, इसकी लिए Windows में inbuilt feature होता है, उन करने के लिए Start पे क्लिक करेंगे, और यहाँ पे हम search कर लेंगे snapping tool snapping tool पे click करेंगे screen आपको कुछ highlight दिखाई देगा इस तरीके से तो इस time पे हम area select कर लेंगे जिस भी area का हमको screenshot चाहिए तो हमने यह area select किया तो जो हमने selection किया है वो हमारे पास में ऐसे picture यहाँ पे insert हो जाएगा इसको save करना है तो यहाँ पे floppy का icon है इसके उपर हम click करेंगे save के लिए और जहाँ पे भी हम save करना है जैसे हम desktop पे save करना है default jpg file ले रहा है और यहाँ पे हम type कर देंगे file का नाम save तो हमने हमारी जो picture थी screenshot था उसको save किया था desktop पे इसको हम double click करके open कर लेंगे ओके फ्रेंड्स आज के session में आपने सीखा कि आप windows में screenshot किस तरीके से ले सकते हैं आज के session में इतना ही मिलते हैं next video में next topic साथ में तब तक के लिए good bye